कस्तूरी तिलकम ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमुक्तिकं करतले वेणुकरे कंकणं सर्वांगे हरिचंदनं सुललितं कंठे च मुक्तावली गोपस्त्री परिवेष्टितो विजयते गोपाल चूड़ामणि। श्री राधा कृष्णाभ्याम नमः। देखिए, हिंदू धर्म में देखिए बगैर दीपक को भगवान का के नेत्र माना गया है। बगैर दीपक के पूजा अधूरी मानी जाती है। तो हम जो पूजा कर रहे हैं इसका साक्षी कौन है? इसका साक्षी स्वयं वही दीप है। तो उस पूजा से पहले सर्वप्रथम भगवान के सामने हमें दीप प्रज्वलित करना चाहिए। जो भी हम पूजा कर रहे हैं या जो भी हम नारायण को भगवान को अर्पण कर रहे हैं, उसका साक्षीभूत केवल दीपक है। अग्नि स्वरूप है, पुंज है, जागृत है।
दीपक बाईं ओर जलाना चाहिए, दाईं ओर या सामने?
देखिए, परमात्मा के, भगवान के दीपक बाईं तरफ होना चाहिए और हमारे दाहिने तरफ होना चाहिए। हम अगर परमात्मा के सम्मुख बैठे हैं तो हमारे दाहिने दीपक होना चाहिए और परमात्मा के यदि है तो बाएं दीपक होना चाहिए।
सामने जला।
सामने जलाने का विधान नहीं है, बगल से ही दाएं होकर दीपक को होना चाहिए। देखिए, दीपक में बत्ती का विधान है। लंबी बत्ती भी होती है और शिखा बत्ती भी होती है, जिसको हम फूल बत्ती कहते हैं। तो सबसे ज़्यादा विधान वही फूल बत्ती का शिखा का होता है कि दीपक के बीच बीचों बीच जिस बत्ती को जलाया जाता है वो सबसे ज़्यादा। और इनमें भी अलग-अलग महत्व है। तेल का दीपक भी जलाया जाता है, घी का दीपक भी जलाया जाता है। तो जब हम प्रसन्न हों, अपनी प्रसन्नता प्रकट करने के लिए परमात्मा के सामने घी का दीपक प्रज्वलित करें। हमारी कामनाएं होती हैं, कई प्रकार की कामनाएं होती हैं। किसी को आ, क्या कहते हैं कि न्यायालय में, कोर्ट में विजय प्राप्ति के लिए लोग अखंड ज्योति जलवाते हैं। कोई चुनाव इत्यादि में विजय प्राप्ति के लिए, कोई अपना यदि कोई कार्य अधूरा छूट गया है, जो कार्य पूर्ण नहीं हो पा रहा है, तो भी परमात्मा के सामने अखंड ज्योत जलाने का विधान है। यदि विधिवत विधान से इकतालीस दिन, इकतीस दिन, इक्कीस दिन, ग्यारह दिन हम हनुमान जी के यहाँ, दुर्गा जी के यहाँ अखंड ज्योत यदि प्रज्वलित करते हैं, तो जिस कार्य के उद्देश्य से हम दीप प्रज्वलित कर रहे हैं, अखंड ज्योत जला रहे हैं, वह कार्य हमारा पूर्ण हो जाता है।